जो शांती पूर्ण राजस्तान कभी अपनी शांती के लिए सदभाव के लिए जाना जाता था उसको शायद ग्रहन लग गया लेकिन ग्रहन से बड़ी चुनोती है लापरवाई की अंदेखी की और कमजोर पुलिसिंग की उसका नतीजा है कि राजस्तान अब नेशनल क्राइ त्याओं की आकड़े से अलंकृत है पच्पद्रा थाना के शेत्र में एक महिला के साथ में जिस तरीके से दुशकर्म की घटना हुई एसिड जलाकर उसको मारा गया ये पराकाश्टा है किस तरीके से राजस्तान की मात्र शक्ति पर एक चुनोती खड़ी हुई है और जिस तरीके से मुख्यमंत्री अशोक गैलो जो खुद ग्रह मंत्री है उनी के संभाग में जब ये घटना होती है तो सवाल खड़ा होता है कि सरकार किस काम की सरकार किस नाम की शायद सरकार का तो इकबाल खत्म हुआ ही है लेकिन मुझे लगता है कि मुख्यमंत्री भी हीनता की प्राकाष्टा को लांग चुके हैं यदि गैरत और इमान होता तो शायद राजिस्तान की कानून विवस्ता नियंत्रित हो चुकी राजिस्तान की अनेक चुनोतियों में कोई चुनोती है तो आज की तारीक में कानून विवस्ता है मुझे लगता है कि इस पूरी इतना कि जितनी निंदा की जाए कम है